Hi guys, this is Himanshu Siwal. Chapter fifth के Exercise5.1 के पार्ट थर्ड के सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। 5.1 के सॉल्यूशन की दो वीडियोस आप पहले देख चुके हैं, जहां हमने कुछ क्वेश्चंस और एग्जांपल्स देखे थे। अब मैं आपको बचे हुए कुछ एग्जांपल्स, पहले आपको एग्जांपल करा देता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों एक एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर, मैंने आपको कुछ एग्जांपल बता दिए थे जो आप काट सकते हैं, जो आपको नहीं करने जरूरी, बाकी पढ़े होंगे। एग्जाम्पल 15 मेरी नज़रों में बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल नंबर 15। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में कहा है find all the points of discontinuity of the greatest integer function defined by f x equals to int x. मेरे पास एक फंक्शन है f x equals to int x, मुझे इस फंक्शन की सभी पॉइंट्स बताने हैं जहां ये डिसकंटिन्यूस है। क्लियर? ये इंट एक्स सिंबल जो है ये क्या है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का सिंबल है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम चेक करेंगे। देखिए ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, अगर आपने NCERT बुक देखेंगे तो वहाँ आपको एक ग्राफ बना हुआ भी मिल जाएगा। क्योंकि ये क्वेश्चन जब तक नहीं हो सकता जब तक आपको ये नहीं पता कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता क्या है। देखिए यहाँ सिंपल सा अगर मैं आपको बताऊं, बिल्कुल सिंपल, तो ये बात है कि अगर कोई फंक्शन मैं यहाँ रखता हूँ, अगर कोई इंटीजर मैं यहाँ रखता हूँ इस फंक्शन में, तो उसका आंसर वही होगा। 1 का 1, 2 रखा तो 2, 3 रखा तो 3। लेकिन अगर हम कोई डेसिमल नंबर रखते हैं तो उसके लेफ्ट हैंड, देखिए 1.2 यहाँ आता है, उसके लेफ्ट हैंड पर आने वाला इंटीजर जो है वो उसका आंसर है। अगर मैं 2.1 आंसर रखूँ तो 2.1 का 2 आएगा, 3.1 का 3 आएगा, 3.99 का भी 3 आएगा। ये मत सोचना कि राउंड ऑफ कर रहे हैं बेटा, राउंड ऑफ अलग होता है और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन अलग है। 3.99 यहाँ आया, इसके लेफ्ट में चले 3 है ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो ये तो मैं कह सकता हूँ कि 1 से 0 के बीच के, ठीक है, 1 से 2 के बीच के जितने भी नंबर है उन सभी का आंसर 1 होगा, 2 को छोड़ के, 2 खुद नहीं इंक्लूड होगा लेकिन 1 इंक्लूड है। 1 का आंसर 1 और 1.2, 1.3, 1.5, 1.99 तक सबका आंसर 1। 2 से 3 के बीच के सभी नंबर्स का आंसर 2, एक्स एक्सक्लूडिंग 3, 3 को छोड़ दें। ऐसे ही 3 के 4 के सभी बीच के नंबर्स का जो आंसर है वो कितना होगा बच्चों, 3 होगा। ठीक, ऐसे ही 0, अगर मैं बात करूं कि 0 से माइनस वन के बीच के जो नंबर हैं या 0 से 1 के बीच के जो नंबर है उन सभी का आंसर कितना होगा, 0 होगा। ठीक, ये ऐसे तो आप ये बना सकते हैं, सिंपल सा है। ठीक, चलिए अब देखते हैं इसको Continuity कैसे चेक करनी है। तो इसकी Continuity दो प्लेस पर चेक होगी। केस फर्स्ट, पहला केस जब x is decimal, जब x कोई डेसिमल नंबर है तब, अगर मैं तब की बात करूं तो देखिए इस ग्राफ को देखकर आप बहुत इजीली कह सकते हैं कि किसी भी मान लीजिए डेसिमल नंबर 1.2, 1.3, 1.5, उन सभी पर फंक्शन कंटिन्यूस है। कभी भी फंक्शन डेसिमल नंबर पर नहीं टूट रहा। फंक्शन टूट कहाँ रहा है? जहां इंटीजर आया वहां फंक्शन ब्रेक हो गया, जहां इंटीजर आया वहां फंक्शन ब्रेक, जहां इंटीजर आया वहां फंक्शन ब्रेक। तो फंक्शन इंटीजर पर ब्रेक हो रहा है, डेसिमल पर नहीं। अब इस बात को हमें प्रूफ करना है कि डेसिमल पर यह फंक्शन कंटिन्यूस है और इंटीजर पर ये डिसकंटिन्यूस है। यानी क्वेश्चन का आंसर हमें पहले ही ग्राफ देख के पता चल गया, बस इसको प्रूफ करने का काम आपका यहाँ रह गया है। तो देखिए जब x कोई डेसिमल नंबर है, मैं लिमिट निकालूं x tends to, ठीक, लेट मैं कर लेता हूँ let a be any arbitrary point, a कोई आर्बिट्रेरी पॉइंट है जहाँ पर मैं Continuity चेक कर रहा हूँ और a belongs to a कोई भी डेसिमल नंबर यहाँ है, तो x tends to a negative हमें निकालना है कि उस डेसिमल नंबर से छोटी वैल्यू पर फंक्शन का आंसर क्या बनेगा। ठीक, अब मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन यहाँ यूज़ करते हैं। ए नेगेटिव का मतलब क्या? ए नेगेटिव का मतलब ए से छोटी वैल्यू। ठीक, मैं इसको रफ करूँ अगर, ये जो मैंने यहाँ लिखा है ग्राफ आपको यहाँ बना के छोड़ दिया, ग्राफ आप देख लें। ए नेगेटिव, देखिए ये ए है, ए नेगेटिव का मतलब ए से छोटा नंबर, उससे छोटा कहीं ए माइनस वन भी होगा और ये ए प्लस वन, लेकिन बहुत छोटा चाहिए। अब बहुत छोटा मतलब ए से zero point zero zero one minus कर दें, यानी कि ए से बहुत ही छोटी वैल्यू, यहाँ मैं कोई वैल्यू निकाल रहा हूँ। ठीक, तो लेट मैं कर लेता हूँ x की वैल्यू ए से छोटी है, कितनी छोटी? A minus h. By method substitution आपको सिखा रखा है, तो x की वैल्यू ए से कुछ छोटी रख दें, यानी x की वैल्यू a minus H रख दें। तो जब x की वैल्यू a minus H है, as x tends to a negative, जैसे कि x की वैल्यू a negative है तो h tends to कितना होगा बच्चों? ज़ीरो पॉजिटिव, h की वैल्यू ज़ीरो पॉजिटिव होगी। नाउ हम बात करें limit x tends to a negative function f x, f x की वैल्यू आपको पता है इंट एक्स है, और वहाँ रख दिया a minus H. अब आप बताओ ए से अगर छोटा सा हल्का सा छोटी वैल्यू है, ठीक, अच्छा एक चीज़ आप और इसके अंदर ध्यान दें, एक डेसिमल नंबर है तो मैं ए को पी प्लस क्यू लिख दूँ, ठीक, पी प्लस क्यू को, क्योंकि ये तो मैंने एक इंटीजर बना दिया, ठीक, मैं बात करता हूँ ए एक डेसिमल नंबर है तो ए की वैल्यू जो है, ये चलो मैं इसे रफ करता हूँ, फिलहाल आप ध्यान दें, पी प्लस क्यू है, जहाँ मैं कह रहा हूँ पी कोई इंटीजर है और q decimal part है। Q क्या है? Decimal part. फॉर एग्जाम्पल मान लें कि जैसे x की वैल्यू है, x की वैल्यू मान लो 2.5 है, तो 2 एक इंटीजर है और 0.5 जो है ये डेसिमल पार्ट है। तो कोई भी डेसिमल नंबर को मैं दो पार्ट में तोड़ सकता हूँ, एक इंटीजर और एक डेसिमल। तो इंटीजर p है, आप ऐसे देखें ये p है, p minus one भाई ऐसे ही तो है, मान लो कोई इंटीजर मैं 3 उठाता हूँ तो उससे पहला नंबर 3 माइनस वन टू, उससे बड़ा नंबर 3 प्लस वन यानी 4। ठीक, नाउ हम देख रहे हैं value p plus q, p plus q जैसे 2.5 2 और 3 के बीच में कहीं है तो p plus q इन दोनों के बीच में कहीं होगा, ये वैल्यू p plus q है। ठीक, a negative का मतलब a minus h, a की वैल्यू अगर मैं यहाँ रखूँ, a की वैल्यू कितनी है p plus q minus h, यानी इस p plus q से हल्की सी छोटी वैल्यू मैं ले रहा हूँ। ठीक, मैंने इसको a माना p plus q को, तो इस p plus q से हल्की सी छोटी वैल्यू मैं ले रहा हूँ यहाँ। अब हमें पता है कोई भी 2.5 से मान लो हल्का सा छोटा लेते हैं हम, तो 2.4 ले लिया मान लो, 2.4 का आंसर कितना आएगा 2, यानी कि आंसर कितना आना है, आंसर तो p ही आएगा। फंक्शन ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की प्रॉपर्टी है। राइट हैंड लिमिट निकालें, limit x tends to a positive f x, a positive का मतलब x equals to a plus h, as x tends to a positive, h tends to 0 positive, h के लिए 0 पॉजिटिव रख दें हम यहाँ फंक्शन में, limit x tends to a positive function में रख दिया a plus h, a की वैल्यू, a की वैल्यू कितनी p plus q, p plus q मैं यहाँ रख दूँ तो p plus q plus h। अब बताओ p plus q से हल्की सी बड़ी वैल्यू में रखूँ तो जैसे फॉर एग्जांपल 2.5 लिया था, 2.5 से हल्की सी बड़ी वैल्यू लें 2.6, आंसर तो उसका कितना आएगा 2। तो ऐसे ही p plus q से हल्की सी बड़ी वैल्यू लेंगे तो उसका आंसर क्या आएगा, आंसर तो p ही आएगा। लेफ्ट हैंड पे ही चलना है, बड़ा इंटीजर p ही मिलना है, ग्रेटेस्ट इंटीजर जो है, वैल्यू क्या आ गई इसकी p। ऐसे ही अगर फंक्शन में f x equals to a रख दें तो सीधी सी बात है a, a का मतलब इंटीजर p plus q, और p plus q का खुद आंसर अगर आप सोल्व करेंगे तो भी p ही आएगा। तो तीनों कंडीशन बराबर आ गई, तो फंक्शन क्या है continuous. Since limit x tends to a negative f x equals to limit x tends to a positive f x equals to f x equals to a, therefore f x is continuous at a. और a का मतलब क्या, a का मतलब डेसिमल, यानी f x is continuous at every decimal number.
हर एक डेसिमल नंबर पर फंक्शन क्या आ गया, कंटिन्यूस। तो ये आधा पार्ट आपके क्वेश्चन का कंप्लीट हुआ है। ध्यान से देख लें इस आधे पार्ट को, सिंपल सा तरीका लगाया, ए डेसिमल पार्ट ले लिया। डेसिमल पार्ट का मतलब उसके अंदर कुछ इंटीजर पार्ट होगा, कुछ डेसिमल पार्ट होगा। तो एक ही एक डेसिमल नंबर है जैसे 2.5, तो 2 वहाँ इंटीजर है और 0.5 वहाँ डेसिमल पार्ट है। तो ए नेगेटिव निकाला, ए नेगेटिव का मतलब 2.5 से हल्का सा छोटा, यानी कि पी प्लस क्यू से हल्का सा छोटा। अब 2.5 से हल्का सा छोटा मीन्स 2, क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर में आंसर लेफ्ट हैंड पे आने वाला इंटीजर ही आएगा। अब राइट हैंड लिमिट निकाली तो 2.5 से हल्का सा बड़ा, यार वो भी आंसर 2 ही आएगा। फंक्शन का आंसर 2.5 में रखोगे तो 2 भी 2 ही आएगा, यानी तीनों कंडीशन इक्वल, तो फंक्शन कंटिन्यूस हो गया एट एवरी डेसिमल नंबर। लेकिन अगर यहीं पे मैं बात करता हूँ इंटीजर पार्ट की, मैं इसको रफ कर दूँ, केस सेकंड हम ले रहे हैं। अब हमें एक ही वैल्यू को 2.5 वगैरह ऐसे मानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। ए की वैल्यू जो है वो अब हम सिंपल ले सकते हैं, कुछ डायरेक्ट ए ही लिख दे, क्योंकि अब डेसिमल तो कुछ होना नहीं, ए अब एक इंटीजर है तो वहाँ तो सिंपल सा ए होगा। तो case second when x is integer, जब एक्स इंटीजर है, और जब एक्स इंटीजर है तो let a be any arbitrary point P और ए बिलोंग्स टू इंटीजर, ए कोई भी इंटीजर को बिलोंग कर रहा है। नाउ लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, तो limit x tends to a negative f x. A negative का क्या मतलब है, मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन लगा दे, let x equals to a minus h as x tends to a negative, तो h tends to zero positive, ठीक। तो यहाँ आएगा h tends to zero positive. अब बात करें, अब ए खुद एक इंटीजर है, ए माइनस वन और ए प्लस वन, ए से हल्की सी छोटी वैल्यू ले आए हम, ए माइनस एच यहाँ आ गया। मुझे पता है इसका आंसर क्या आएगा, ए माइनस वन। मैं राइट हैंड लिमिट की बात करूँ, limit x tends to a positive f x, let x equals to a plus h, x की वैल्यू क्या है, ए प्लस एच है, as x tends to a positive तो एच टेंड्स टू कितना होगा, जीरो पॉजिटिव। रख दे फंक्शन में, limit h tends to zero positive, function के प्लेस पर मैंने रखा ए प्लस एच, A plus h means a से हल्का सा बड़ा, यानी कि इसका आंसर कितना होगा, a plus by sorry a plus h का मतलब यहाँ वैल्यू आई और यहाँ से ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या आ रहा है, खुद ए आ रहा है, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या आएगा इसका आंसर, इसका आंसर आ गया a. Left hand limit a minus one I, right hand limit a आई। तो since limit x tends to a negative f x is not equals to limit x tends to a positive f x, तो therefore f x is discontinuous at x equals to a. तो x की वैल्यू a पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। x की वैल्यू a का मतलब जब वो इंटीजर है, यानी कि हर एक इंटीजर पार्ट पर फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होता है। क्लियर है आपको ये सब बात? तो ये एग्जाम्पल है, बिल्कुल इसी एग्जाम्पल की तरह आप ट्राई कर सकते हैं क्वेश्चन नंबर 19 था आपका। चलिए अब बात करते हैं जो क्वेश्चन बचे थे 31 से 34 तक और एक एग्जाम्पल उसके जैसा है 19। ये क्वेश्चन कैसे हैं, देखिए थ्योरम है, थ्योरम 2 पेज नंबर 158 पर, ये ही मेन है बस, ये समझ जाओगे तो बचे हुए जो क्वेश्चन है वो सभी हो जाएंगे इजीली। देखिए ध्यान से, अगर मैं सिंपल सी बात करूं थ्योरम 2 में आपको समझाऊं कि उस थ्योरम का मतलब क्या है, ठीक, what is the meaning of theorem 2। Suppose f and g are real valued function such that f O g is defined at c. F और जी दो रियल वैल्यूड फंक्शन है और मैंने उनका कंपोजिशन करा दिया, एफ ओ जी निकाला, तो सी किसी डोमेन में वो डिफाइन करते हैं। अगर जी कंटिन्यूस है सी में, एफ भी कंटिन्यूस है सी में, तो फंक्शन जो है कंटिन्यूस होगा, ठीक, सिंपल सी बात। आप इसको ऐसे देखें कि मैं एक एफ ओ जी फंक्शन की बात करूं, to check continuity of fog, मुझे फोग किसी फंक्शन की Continuity चेक करनी है। इसकी Continuity चेक करने के लिए f x is f x and g x both should be continuous. F x और जी एक्स दोनों ही फंक्शन कंटिन्यूस होने चाहिए। सेकंड चीज कि जो देखिए अब फोग एक फंक्शन है, जो जी एक्स का आंसर आएगा, जो जी एक्स की रेंज आएगी, अगर उस रेंज का मतलब मैं ऐसे रखूं f of g x, ठीक, मैंने कहा जी एक्स का जो आंसर आया वो आंसर मान लो आया फाइव, मैं यहाँ रखा एफ फाइव, और फाइव इस एफ एक्स के डोमेन में बिलोंग ही नहीं करता, तो ये फंक्शन डिफाइन ही नहीं है। तो फोग का किसी एक इंटरवल में डिफाइन होने का मतलब ये है कि जो जी एक्स की रेंज है वो सबसेट होनी चाहिए डोमेन ऑफ एफ एक्स की, यानी जो जी एक्स का आंसर हो वो एफ एक्स के डोमेन में प्रेजेंट हो। अगर ये कंडीशन दोनों सेटिस्फाई होती हैं तो फोग जो फंक्शन है वो कंटिन्यूस होगा। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल ट्वेंटी। ये चलो एग्जाम्पल का तो सोल्यूशन यहाँ हो ही रहा है, आप इजीली पढ़ सकते हैं। मैं आपको क्वेश्चन नंबर थर्टी वन समझाऊँ मान लो, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में मुझे ये कह दिया कि f x equals to cos x square एक फंक्शन है, ठीक। तो इस फंक्शन की ये शो करिए कि ContinuousFunction है। ये फंक्शन क्या शो करना है मुझे, कंटिन्यूस है। तो अगर मैं सिंपल सी बात करूँ तो एफ मान लीजिए एफ एक्स है, ठीक। चलो थोड़ा सा मैं इस क्वेश्चन के अंदर मॉडिफाई कर लेता हूँ, तो मैं इसे एच एक्स मान लूँ, ठीक है। मान लीजिए एच एक्स फंक्शन है कोस एक्स स्क्वायर, मुझे इस एच एक्स को कंटिन्यूस शो करना है। तो क्या होगा, पहले देखो एच एक्स किस किस का कॉम्बिनेशन है। पहले जो फंक्शन आया उसे एफ एक्स मान लो, तो पहला फंक्शन है कोस एक्स और दूसरा जो फंक्शन दिखाई दे रहा है, अब बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे, देखो दूसरा फंक्शन ये है एक्स स्क्वायर। अब अगर आप फोग निकालें तो देखना जरा f of g x, relation function chapter पढ़ा है ना आप सभी ने, अगर नहीं पढ़ा तो पहले वो चैप्टर अच्छे से पढ़ लो। तो composition function f of g x, अब जी एक्स के प्लेस पर आ गया एक्स स्क्वायर और इस फंक्शन में एक्स स्क्वायर पुट कर दूं तो कोस एक्स स्क्वायर, यानी कि मैं कह सकता हूं फोग जो हमने निकाला वो किसके बराबर आया, एच एक्स के। मतलब जो फंक्शन जिसकी हमें Continuity चेक करने के लिए कहा गया है या कंटिन्यूस शो करने के लिए कहा गया है, वो फंक्शन एफ और जी दो फंक्शंस का कॉम्बिनेशन है। इन दोनों फंक्शंस का कॉम्बिनेशन ये फंक्शन है। तो मुझे इसको क्या करना है, कंटिन्यूस शो करना है। तो अब देखते हैं हम कैसे कर पाते हैं इसको। तो इसके लिए कंडीशन क्या थी कि जो दो फंक्शन है एफ एक्स और जी एक्स वो दोनों कंटिन्यूस होने चाहिए। तो मैं लिख सकता हूँ since f x is a trigonometric function, f x एक क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, एंड और जी एक्स क्या है, g x is a polynomial, so both functions are continuous. अब इन्हें कंटिन्यूस शो करके नहीं दिखाना, सिर्फ लैंग्वेज में लिखना है क्योंकि क्वेश्चन लेंदी हो जाएगा वरना दोनों के अलग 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 Continuity हम शो करेंगे तो। तो एफ एक्स जी एक्स दोनों ContinuousFunction है। Now the second condition is this, range of g x is subset of the domain of f x. तो सेकंड कंडीशन के लिए मैं पहले रेंज ऑफ जी एक्स की बात करूं तो आप ध्यान दें जी एक्स फंक्शन क्या है, जी एक्स फंक्शन है एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर फंक्शन का आंसर कभी भी नेगेटिव नहीं आता। एक्स के प्लेस पर जो नंबर चाहे रख के देख लो, इसका आंसर नेगेटिव नहीं आएगा। मतलब मैं क्या कह सकता हूँ कि जी एक्स एक ऐसा फंक्शन है जिसकी रेंज पॉजिटिव नंबर, कोई भी पॉजिटिव नंबर आ सकती है, यानी मैं कह सकता हूँ पॉजिटिव रियल नंबर, या मैं इसको आर पॉजिटिव से डिनोट कर दूँ। Next f x, f x क्या है, कोस एक्स। तो मुझे निकालनी है डोमेन ऑफ एफ एक्स। अब कोस एक्स की डोमेन आपको याद होगी, वो डोमेन होती है रियल नंबर। कोस एक्स में एक्स के प्लेस पर आप जो चाहे वो नंबर रख सकते हैं। याद रखना कोस इनवर्स एक्स की बात नहीं हो रही, कोस एक्स की बात हो रही है। कोस एक्स पे आप जीरो डिग्री, दस डिग्री, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ कितना भी रख लो यार, माइनस का पाँच सौ, माइनस का हज़ार, पॉइंटों में कुछ भी रियल नंबर रख सकते हैं, यानी कि डोमेन है रियल नंबर। तो क्या ये R positive, positive real number, real number का सबसेट है? बिल्कुल है। तो मैं कह सकता हूँ range of g x is a subset of domain of f x. तो so fog means h x is a ContinuousFunction. तो हमने शो कर दिया कि जो फंक्शन है वो कंटिन्यूस है। तो इसी टाइप से आप अपने बचे हुए क्वेश्चंस और एक बार एग्जांपल यहाँ ट्राई कर सकते हैं। बहुत सिंपल ये मेथड है, बुक में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग दिया है, आप इस तरीके को याद रखें, बस ये दो पॉइंट याद रखें। कोई क्वेश्चन नहीं होता है तो आप डाउट पूछ सकते हैं। Thank you.